हेलो एवरीवन, तो आज का हमारा टॉपिक है Egyptian civilization. ठीक है, ये इसका इजिप्शियन का पार्ट वन है। आप बोलोगे सर Egyptian civilization क्या था, बता दूं। ये था एक रिवर वैली सिविलाइजेशन, जैसा कि हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं। चार सिविलाइजेशन था ना रिवर में, इंडस, मेसोपोटामिया, इजिप्शियन सिविल और चाइनीज सिविलाइजेशन। ठीक है, जिसमें से अभी हम लोग इजिप्शियन पढ़ेंगे, क्या था, कैसे था, ये लोग कैसे रहते थे, सब जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो ये Egyptian civilization ये हमारा कहाँ पे बसा था मालूम? हम्म, ये देखिए, ये बसा था हमारा रिवर नाइल के बगल में। कब मालूम? आज से तकरीबन पाँच हज़ार साल पहले। पाँच हज़ार साल पहले ये सिविलाइजेशन था और जाकर रिवर नाइल के बगल में बसा था। ठीक है, इसीलिए इसे रिवर वैली सिविलाइजेशन कहते हैं, क्योंकि ये रिवर सबके बगल में बसा है ना। ठीक है, तो जान लेते हैं इस बारे में थोड़ा। तो ये जो नाइल वैली था ना, नाइल वैली मतलब इसके बगल में जो ज़मीन वगैरह था नाइल रिवर के, बहुत फर्टाइल था। फर्टाइल मतलब बहुत अच्छा था, एग्रीकल्चर वगैरह के लिए बहुत उपजाऊ था। इसके ईस्ट में क्या था मालूम? ये इस ज़मीन के ईस्ट में रेड सी था। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, वेस्ट में सहारा डिजर्ट इसके ज़मीन में था, ज़मीन के बगल में था। क्या था? ईस्ट में रेड सी, वेस्ट में सहारा डिजर्ट। ठीक है, तो इससे क्या होता है, देखो आप, एक तरफ से समुंदर, दूसरी तरफ से रेगिस्तान। तो ये जो बहुत मुश्किल पैदा कर देता था किसके लिए? इन्वेडर्स के लिए। इन्वेडर्स किसे कहते हैं? जो लोग बाहर के होते हैं और जाकर दूसरे देश में हमला करते हैं। तो भाई जो भी हमला करने का सोचेगा वो तो सी और डिजर्ट को ही देख के पीछे हट जाएगा। तो ये लोग बहुत प्रोटेक्टेड थे। ठीक है, अब आइए मैप में थोड़ा देख लेते हैं कैसा है इनका। तो यहाँ देखिए, ये अपना यहाँ पे नाइल रिवर है, ये ये वाला जो है ये नाइल रिवर यहाँ पे है, यहाँ से चलता हुआ आ रहा है। इस जगह देखो आप पूरा डेजर्ट है, इस जगह ईस्ट में देखो आप रेड सी जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे अपना Egyptian civilization बसा था।
अब आइए देखते हैं egyptian civilization को दो हिस्से में भी हिस्टोरियंस बांटते हैं, ठीक है। यहाँ जैसे कि आप लिखा हुआ देख रहे हो, ये वाला लोअर इजिप्ट और अपर इजिप्ट, जानेंगे इसके बारे में आगे। यहाँ देखिए, अब एक चीज़ नोटिस कीजिएगा, इजिप्ट को कहा जाता है गिफ्ट ऑफ नाइल, ठीक ठीक है, the gift of Nile. Question आता है इस पे, इजिप्ट को या किसको कहते हैं the gift of Nile? Gift of Nile क्यों भाई? नाइल जो है गिफ्ट किया है, क्या मालूम? इजिप्ट कैसे किया समझिए आप। इजिप्ट जैसा कि हम लोग जानते हैं रेगिस्तान है, ठीक है, तो यहाँ क्या होगा, रेनफॉल वगैरह बहुत कम होगा पूरे साल भर। और क्या होगा, तो इससे होता क्या था ना, रेगिस्तान में है, पानी नहीं हो रहा है, तो यहाँ एग्रीकल्चर और या कोई भी सिविलाइजेशन कैसे बसेगा, नहीं बस पाएगा ना। लेकिन बसा था, इजिप्शियन बसा था ना, क्यों? क्योंकि ये जो नाइल रिवर था ना, ये क्या करता था, फ्लड करता था। जब फ्लड आता था साल में एक बार, तो ये पूरा जो है अपने अगल बगल के एरिया को फर्टाइल बना देता था। फर्टाइल अलूवियम, अलूवियल सॉइल होता है, ठीक है, जो कि वो सॉइल बहुत फर्टाइल होता है। तो बाढ़ आया, बाढ़ के बाद जो मिट्टी रहता था ना वहाँ का, बहुत उपजाऊ बन जाता था। तो इस वजह से वहाँ एग्रीकल्चर करने में आसानी होती थी लोगों को, तो इसीलिए वहाँ पर जाके ये लोग बसे थे। जैसे कि यहाँ रिच सॉइल क्या होता है, एग्रीकल्चर के लिए बहुत अच्छा होता है, ठीक है। तो इसीलिए भाई एक तो वो डिज़र्ट था, तो ये नाइल रिवर फ्लड देता है और फ्लड से इसका जो है लैंड फर्टाइल बन जाता है। तो ये एक तरह का गिफ्ट ही हुआ ना, गॉड गिफ्टेड नहीं, गॉड गिफ्टेड नहीं, ये है नाइल गिफ्टेड, ठीक है। और ये नाम किसने दिया मालूम आपको? ये नाम जो है हमारे फिफ्थ सेंचुरी बीसी में हीरोडोटस ने दिया था, ठीक है। हीरोडोटस इजिप्ट को कहा था gift of the Nile. Herodotus कौन था? ये जो है फादर ऑफ हिस्ट्री कहते हैं हीरोडोटस को, ठीक है। ग्रीक हिस्टोरियंस था, father of history, father of science वगैरह बहुत कुछ आप जानते हो ना, father of this that, history का मालूम है, हीरोडोटस होता है। और ये अगर आपको बीसी वगैरह नहीं मालूम है क्या होता है, तो आप वीडियो इस पर बना हुआ है, आप जाकर देख सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए लोअर इजिप्ट को अच्छे से देखते हैं। ये देखो आप, ये देख सकते हो रेड सी था ना, ये वाला अपना मेडिटेरियन सी, ये यहाँ पे सहारा डेजर्ट, ये है अपना यहाँ पे नाइल, ठीक है, ये वाला नाइल डेल्टा ज़मीन है, ठीक है, डेल्टा मतलब ज़मीन होता है, तो नाइल के बगल में जो ज़मीन है नाइल डेल्टा, और ये सब जो छोटा छोटा नाम देख रहे हैं गिज़ा, सकारा, ठीक है, ये सब जो है सिटी का नाम है इजिप्ट के, समझ आया? तो इस तरीके का मैप था। अब आइए अब जानते हैं इस सिविलाइजेशन का स्टार्टिंग कैसे हुआ भाई। ये देखिए स्टार्टिंग बहुत इंटरेस्टिंग है इसका। यहाँ पे ये देखिए आप, ये जो है ना बिगनिंग कैसे हुआ, माना जाता है, हिस्टोरियंस कहते हैं कि फोर्थ सेंचुरी सीई में क्या था, दो किंगडम में बटा हुआ था Egypt, upper Egypt and lower Egypt में, ठीक है, दो किंगडम में। तो ये इजिप्ट का सबसे पहला किंग था, किंग को वहाँ फैरो कहते हैं, ठीक है, इजिप्ट में किंग को फैरो कहते हैं। पहला जो फर्स्ट फैरो कौन था मालूम? मेमे, ठीक है, मेंस, ओ सॉरी मेंस पढ़िए इसको, किंग मेंस जो था फर्स्ट रूलर था, ये क्या किया था अराउंड इतना में 3200 बीसी में ये दोनों को यूनाइट कर दिया, लोअर इजिप्ट और अपर इजिप्ट को, इजिप्ट को बोला भाई ये कोई दो हिस्से किंगडम में नहीं बटेगा, ये दोनों सेम रहेगा। तो ये दोनों को मिलाकर ये किंग मेंस जो है egyptian civilization बना दिया था, ठीक है, समझ आया। सबसे पहले क्या था, ये upper Egypt and lower Egypt में बटा हुआ था। फिर ये किंग मेमेंस मेंस फर्स्ट फैरो था इजिप्ट का, मिलाकर इसे egyptian civilization बना दिया। और ये सिविलाइजेशन जो है ख़त्म कैसे हुआ पता? लास्ट फोड़ा इसका था, last pharaoh Cleopatra in thirty BC में ख़त्म हो गया था। क्लियोपट्रा लास्ट था, मेंस फर्स्ट किंग था, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो इतनी जो चला फर्स्ट और लास्ट किंग के बीच में कौन कौन आया, कैसे आया, क्या क्या हुआ, वो सब अभी पढ़ते हैं। चलिए यहाँ देखिए फोटो बना हुआ है, ये अपने हमारे हैं बेचारे किंग मेंस, यहाँ देखिए ये सब फोटो में, ठीक है, ये है हमारे बेचारे क्लियोपट्रा लास्ट फेरो, ठीक है, इजिप्ट के इस तरीके के रहते थे। अब जानते हैं इजिप्शियन सोसाइटी। सोसाइटी मीन्स इस सोसाइटी, जैसे अपने सोसाइटी में है ना, अमीर है, गरीब है, बीच में है, मिडिल क्लास सब, तो उसी तरीके से egyptian civilization जो था उसमें सोसाइटी में कैसे लोग रहते थे वो जानते हैं भाई। चलिए पहला तो यहाँ देखिए सबसे पहला जो था ना फैरो, फैरो मीन्स किंग, वहाँ के जो किंग थे ना उसे ह्यूमन गॉड माना जाता था, ह्यूमन गॉड। और उसका स्टैचू बनाकर, अभी देखे थे ना क्लियोपेट्रा का स्टैचू बना हुआ था, टेम्पल्स में रखा जाता था और उसे पूजा पाठ सब किया जाता था किंग को, समझे। तो दैट मीन्स ये सबसे ऊपर था, ह्यूमन गॉड माना जाता था इजिप्ट में। ओह, अब देखिए ये जो किंग जो भी कहते थे, जो काम करते थे, इसे इंस्क्रिप्शन, इंस्क्रिप्शन मतलब पत्थर वगैरह पे लिख दिया जाता था, ड्राइंग बना दिया जाता था, टेम्पल का जो वॉल था उस पे बना दिया जाता था, कुछ भी बोलते थे या करते थे। अभी आप लोगों ने स्टोन में देखा था यहाँ पे, ये देखिए इस तरीके से हम लोग देखें ना, तो ये लोग पूजे, इसे पूजते थे। तो सबसे ऊपर किंग आते थे, उसके बाद कौन, उसके बाद यहाँ देखिए आप, उसके बाद आते थे नोबल्स। नोबल्स कौन है भाई? ऑफिसर्स लोग जो ऑफिस, ऑफिशियली काम करते थे किंग के अंडर में। फिर आते थे प्रिस्ट, प्रिस्ट पंडित वगैरह लोग। नेक्स्ट स्क्राइब्स, स्क्राइब्स मतलब राइटर लोग। तो सबसे पहले king, nobles, priest and scribe, इस तरीके से लैडर आता था। इसके बाद देखो कौन आता था, इसके बाद आता था पीजेंट, फार्मर वगैरह। फिर आते थे लेबर्स, आर्टिशियंस। आर्टिशियंस कौन? जो आर्ट एंड क्राफ्ट का सामान, जैसे कि हो गया आपका कारपेंटर, मेटल वर्कर, ये सब जो होता है वो सब। फिर क्या था, अनस्किल्ड वर्कर्स, ये था। फिर ट्रेडर एंड मर्चेंट्स, बिजनेसमैन को यहाँ रखा गया, ठीक है। सबसे लास्ट में जो था, ये सबको कह सकते हो आप मिडिल क्लास था। अपर क्लास देख लिए ना इधर अपना, ये बेचारे लोग जो थे यहाँ पे अपर क्लास थे, ठीक है। और किंग तो सबसे ही अपर था, बस गॉड से नीचे था, ठीक है। और ये बेचारे सब मिडिल क्लास थे। लोअर क्लास कौन थे मालूम? इधर आइए, प्रिस्ट स्लेव। प्रिस्ट स्लेव मतलब प्रिस्ट वगैरह को जो नौकर दिया गया था राजा के द्वारा, वो लोग सबसे नीचे थे एकदम, नौकर सब। ये नौकर कहाँ से आते थे मालूम? लड़ाई झगड़ा जो थोड़ा बहुत होता था वगैरह वगैरह, उससे के फौजी लोग को पकड़ के नौकर बना लेते थे ये लोग, ठीक है। और क्या करते थे ये स्लेव सबसे फोर्स करके माइंस करवाते थे, मतलब खदान ये सब में ढुका कर सब सामान सब निकालो, समझ आया। तो इस तरीके से इन लोगों का सोसाइटी बना था। ये देखिए बना हुआ है स्क्राइब, ये है हमारे स्क्राइब भाई साहब, देख रहे हैं, इस तरीके के स्क्राइब थे, कुछ पहना ही नहीं है। ओह, यहाँ देखिए प्रिजनर, ये सब जो थे कैदी वगैरह को नौकर जैसा काम करवाते थे, इस तरीके से सब काम करते थे।
ठीक है, ये जो अपना पिरामिड बनाया ना, यही लोगों ने बेचारों ने बनाया है। अब इधर आइए, डेवलिंग्स, डेवलिंग्स रहते क्या थे, कैसे थे ये लोग, कौन से घर में रहते थे? ठीक है, मिट्टी के घर में, ईटा के घर में, पत्थर के घर में, किस घर में वो जानते हैं। यहाँ देखिए, जैसे कि ये लोग सबसे पहले क्या था ना, पैपिरस यूज़ करते थे। पैपिरस क्या था, ये एक रिवर प्लांट है, इसको, इस प्लांट को यूज़ करते थे मड के साथ और जोड़ जोड़ के घर बनाते थे। ठीक है, एकदम कचरा था नहीं, नहीं। अभी देखिए फिर क्या हुआ, बाद में ये लोग सन ड्राई मड ब्रिक्स बनाने लगे। फिर ये लोग ईटा बनाने लगे मड का और धूप में सुखा सुखा कर, फिर इससे घर बनाए ये लोग। कैसा घर बनाते थे ये लोग, वन स्टोरी फ्लैट रूफ रहता था। ठीक है, इस तरीके का घर बनाते थे। और जो बहुत बड़े रहते थे ना, अमीर वेल्दी पीपल, देखे थे ना अपर क्लास, उन लोगों का घर जो था बहुत बड़ा रहता था, गार्डन्स रहता था घर में, फिश पॉन्ड्स वगैरह सब, स्विमिंग पूल अभी भी होता है ना अमीरों के घर में, गार्डन्स है भैया, स्विमिंग पूल है, एवरीथिंग है। तो इस तरीके का पहले भी था, आज से पाँच हज़ार साल पहले, ऐसा कुछ नहीं है अभी बन गया है। ठीक है, अब आइए, तो यहाँ देखिए थोड़ा सा मॉडल बनाया गया है, आर्टिफैक्ट्स ये सब देख लो आप, आर्ट एंड क्राफ्ट के जैसा इस तरीके के घर बनाते थे ये लोग। अब आते हैं फूड, खाना क्या खाते थे बाबा, वो जान ले। तो यहाँ देखिए इनका जो स्टेपल फूड था, स्टेपल फूड मतलब रोज़ का जो खाना खाते थे, जैसे हम लोग चावल दाल खाते हैं उस तरीके से ये लोग क्या खाते थे, ब्रेड खाते थे। ब्रेड किससे बना रहता था, इमर से। इमर भी एक तरह का वीट होता है, ठीक है, it's a kind of wheat. इससे ये लोग ब्रेड बनाकर खाते थे। ब्रेड मतलब वही रोटी वगैरह, ठीक है। यहाँ ये बियर, बियर भी पीते थे। किससे बनता था ये लोग, बार्ली। बार्ली भी एक तरह का वीट है, उससे बनाकर ये लोग बियर पीते थे और ब्रेड खाते थे। तो ये था। और क्या खाते थे भाई अपने डाइट में ये लोग, फिश रखते थे, फॉल रखते थे। फॉल क्या है, बर्ड है एक। मीट भी खाते थे, मीट, ठीक है। और क्या खाते थे, vegetables, fruits, dairy products. Dairy products भी खाते थे, दूध, दही, घी, लस्सी सब खाते थे, ठीक है। इधर आइए अब, अब जानते हैं ये लोग ड्रेस कैसा पहनते थे, कपड़ा कैसा पहनते थे। भाई पहनते थे ही, हाँ पहनते थे, ठीक है। इधर आइए, जैसे कि यहाँ देखो आप, जो थे ना इजिप्ट के जो पीपल थे फ्लैक्स उगाते थे एग्रीकल्चर में, ये फ्लैक्स, ठीक है। ये फ्लैक्स का करते क्या थे, इसको लेनिन गारमेंट्स बनाते थे, इसका बीन कर, ठीक है, वोवन करके ये फ्लैक्स से कपड़ा बनाते थे और इसको लेडीज़ लोग फुल लेंथ पहनती थी, पूरा राउंड करके फिटिंग शीट्स। अभी देखेंगे पिक्चर में देख लेंगे, ठीक है। ये सब नाम है कपड़े सबका और कुछ नहीं है। मेन क्या पहनते थे, लोइन क्लोथ्स पहनते थे। लोइन क्लोथ मतलब शॉर्ट स्कर्ट्स कह सकते हैं, लॉन्ग शर्ट, ये सब पहनते थे। यहाँ देखिए, और देखिए एक चीज़ याद रखिएगा, उस ज़माने में ये मेन और वुमेन सब जो है ना ज्वेलरी पहनते थे, ये सब ब्रासलेट, इयररिंग्स, मेन वुमेन दोनों। अभी देखते हो ना आप, लड़का लोग भी कान में पहनता है इयररिंग्स, तो इसका ये मतलब नहीं है मॉडर्न हो गया ये, भाई पाँच हज़ार साल पहले पहन के आया हुआ है सब, ठीक है। मॉडर्न कुछ नहीं हुआ, हम लोग पीछे जा रहे हैं। इधर आइए अब। Head gear and sandals made up of papyrus, ये सब लेडीज़ वगैरह पहनती थी। विक्स, विक्स मतलब नकली बाल, ठीक है, नकली बाल फेस्टिवल ये सब में स्टाइल के लिए लगाती थी। आजकल की लेडीज़ लगाती है ना, तो ये लोग उस समय में लगाती थी, समझ आया, पाँच हज़ार साल पहले। Perfumes, cosmetics, specially kohl, kohl मतलब काजल वगैरह, ठीक है। हम लोग जो काजल आजकल लड़कियाँ लोग लगाती हैं लेडीज़, ये लोग उस समय में भी कॉस्मेटिक्स, परफ्यूम्स, काजल सब लगाती थी, समझ रहे हैं, पाँच हज़ार साल पहले। तो आज हम लोग सोचते हैं बहुत एडवांस हो गए, कुछ एडवांस नहीं हुए। <laughs> यहाँ देखिए अब ये पिक्चर है अपना, यहाँ पे इस तरीके का ये सब स्टाइलिश लेडीज़ है, इस तरीके का कपड़ा पहनती थी, लेनिन ड्रेस, ठीक है। तो अब चलिए पढ़ते हैं ऑक्यूपेशन कैसा था इनका। ऑक्यूपेशन पेशा क्या था, क्या क्या करते थे जीने के लिए, भाई खाने पीने के लिए, जीने के लिए कुछ तो करते होंगे, जैसे कि तो यहाँ देखिए करते थे ये लोग एग्रीकल्चर। हर रिवर वैली सिविलाइजेशन एग्रीकल्चर ही उसका मेन ऑक्यूपेशन था, नहीं रिवर के पास बसे ही थे इसीलिए। ये जो समझिए, ये जो नाइल रिवर था, इस सिविलाइजेशन ने इकोनॉमी इससे पूरा डिपेंड था ना। नाइल रिवर अगर कभी फ्लड ना करे किसी साल, ये पूरा भूखे मरेंगे, तो बहुत इंपॉर्टेंट था, इसीलिए इसको भी गिफ्ट ऑफ नाइल कहते हैं इजिप्ट को। तो अब समझिए, नाइल रिवर जो है ना फ्लड सितंबर से अक्टूबर में करता था हर साल। तो ये क्या था, ये जो फ्लड जो था एनजाइटी एंड रिलीफ, एनजाइटी मतलब घबराहट, ठीक है, परेशानी, रिलीफ मतलब शांति, रिलीफ मिल गया, ठीक है। तो भाई फ्लड आता है तो क्या कर रहा है इन लोगों का घर बार ये सब भी ख़राब कर रहा है, लेकिन उसके बाद का क्या है भाई, एग्रीकल्चर करने में हेल्प होगा। तो ये दोनों रहता था। तो ये जब फ्लड आता था ये लोग भाग जाते थे सेफ्टी के लिए, फ्ली, फ्ली मतलब भाग जाना, एफ एल डबल ई, भाग जाते थे उस जगह से जहाँ पे, और ऊंचे जगह पे जाके रहते थे। सब यही करता था नहीं, रिवर वैली में ऊंचे जगह गांव वगैरह में देखे हो, जब भी फ्लड आता है तो छत जिसका रूफ होता है, छत्ता वाला घर, उस पर भाग जाता है छत के ऊपर। जब धीरे धीरे पानी जाता है तो फिर नीचे आता है। तो यही ये लोग भी करते थे, भाग गए। और जब चला जाता था फ्लड तो ये अपना रिच एंड फर्टाइल लैंड जो है उसमें आके फिर से फार्मिंग उससे वगैरह करने लगे। तो इससे हुआ क्या, ये लोग उस समय में डैम्स बनाने लगे। ये लोग क्या देखें भाई, ये तो सितंबर अक्टूबर के बीच में आता है और फिर चला जाता है, तो हम लोगों को पानी स्टोर करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, स्टोर। पानी चला जाता है तो फिर पानी की कमी होती है, तो इसलिए स्टोर करेंगे। स्टोर कैसे किया जाए, डैम्स। डैम्स जो देखे होंगे अभी हम लोग देखते हैं, ये लोग उस समय में भी बना चुके थे। किस लिए, स्टोरिंग वाटर के लिए, कैनल्स इरिगेशन के लिए बना रहे। कैनल्स मतलब ये पाइपलाइन बनता है एक तरह का, ठीक है, जिससे पानी फ्लो होके पूरा खेत वगैरह में, ज़मीन में जाता है, ठीक है। डैम्स बनाते थे हम्म, उस समय में। तो ये सब डैम्स बनाने में, कैनल्स बनाने में क्या होगा, बहुत अच्छे से प्लानिंग चाहिए, इंजीनियरिंग चाहिए, मैथमेटिकल स्किल्स चाहिए। तो ये उस समय में ये लोग ये सब चीज़ करते थे। तो सोचो किस डिग्री का इन लोगों के पास इंजीनियरिंग होगा। सोचो पिरामिड बना दिया तो और क्या चाहिए। तो सबसे पहला एग्रीकल्चर इन लोगों का ऑक्यूपेशन था। अब आते हैं, तो अब जानते हैं एग्रीकल्चर में ये लोग उगाते क्या थे भाई, एग्रीकल्चर करते क्या थे। ऑक्सेन, ये लोग क्या करते थे मालूम, ऑक्स, बैल से अपना लैंड को प्लॉ कराते थे, ठीक है। बैल ये सब पूरा लैंड को जोतता था। गांव वगैरह में भी ट्रैक्टर आ गया ना, पहले गांव यही था, तो आज से पाँच हज़ार साल पहले भी ये लोग करते थे। अब आइए, ये लोग उगाते थे ये barley and emmer, kind of wheat होता है, ठीक है। अब आइए, प्रिंसिपल फूड क्रॉप्स था, मतलब यही इन लोगों का मेन था, खाते थे ना इसको। मिलेट्स, फ्लेक्स, फ्लेक्स का कपड़ा बना के पहनते थे, कॉटन, वेजिटेबल्स, डेट्स, खजूर, ठीक है, फिक्स, एप्पल्स, पीचेस, मलबेरीज, ये सब ये लोग एग्रीकल्चर करते थे, उगाते थे, ठीक है, कल्टीवेट करते थे। अब आइए यहाँ, तो फिर ये काट के रखते कहाँ थे, हार्वेस्टेड ग्रेन्स मतलब काट कूट के जब बन गया अच्छे से फिर काट के रखें, या ग्रैनरीज बनाते थे, बड़ा बड़ा स्टोरेज बनाते थे और उसमें अनाज वगैरह को रखते थे ये लोग, ठीक है। यहाँ देखिए जैसे कि बना हुआ है पूरा।
ये यहाँ लिखा हुआ है मुरुल, मुरुल मतलब क्या होता है? पेंटिंग्स, ठीक है, ये पेंटिंग्स है, इसमें दिखा रहा है ना इस तरीके से एग्रीकल्चर वगैरह ये लोग करते थे। ये देखो ऑक्स है ना, ठीक है। चलिए अब दूसरा क्या काम करते हैं, पहला तो एग्रीकल्चर था, दूसरा था अब करते हैं डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स। एनिमल वगैरह को भी ये लोग पालते थे। जैसे कि यहाँ देखो आप, एनिमल क्या क्या पालते थे भाई, काउ, एस, पिग, डक्स, ये सबको पालते थे। और क्या भाई, किस लिए पालते थे, इससे क्या क्या लेते थे बताओ? मीट हो गया, मिल्क हो गया, डंक, डंक उसका वेस्ट प्रोडक्ट होता है, ये सब लेते थे, ठीक है। ऑक्स को, ऑक्स को किस लिए रखते थे? लैंड को प्लॉ करने के लिए। डॉग्स, कैट को किस लिए रखते थे? हाउस पेट के जैसा, थोड़ा रखवाली वगैरह करे डॉग्स, ठीक है, इसलिए ये लोग रखते थे। एक चीज़ जान लो, उस समय में जो था ना बहुत एडवांस था। जैसे कि ये लोग चीता रखते थे, मालूम? ओ बाबा, चीता टेम करते, टेम मतलब पालतू के तरह रखते थे चीता को। धीरे धीरे ये चीता रखना क्या हो गया ना, रॉयल्टी हो गया। रॉयल्टी मतलब अमीर लोग जो रहता था, राजा महाराजा ये वो ऑफिसर्स, ये सब चीता को रखते थे। इससे पता चलता था हाँ इसका जो है रॉयल्टी है। जैसे कि अभी जैगवार है ना, जैगवार गाड़ी <laughs> उसके ऊपर बना रहता है ना जैगवार का फोटो, ठीक है, स्टैचू, तो वो रॉयल्टी दिखाता है। तो इस ये लोग भी चीता वगैरह रख के दिखाते थे, दिखावा बहुत था आज से पाँच हज़ार साल पहले भी, आज भी है। इधर आइए, इस तरीके से ये देखो चीता को लेकर घूम रहा है, ये किंग थेप्स है, ठीक है, राजा है वहाँ का। इधर आ जाओ, नेक्स्ट क्या, पहला क्या था एग्रीकल्चर, फिर क्या था ये एनिमल को पालना, फिर आता था पोट्री हो गया, ग्लास मेकिंग, कारपेंट्री, ये सब करते थे। यहाँ देखो आप, जैसे कि ये पोटर्स व्हील, पोटर्स व्हील ये लोग बनाना सीखे थे। कहाँ से सीखे थे? मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन से सीख चुके थे। अच्छा, ब्यूटीफुल स्टोन वा, ये सब वास होता है ना, फ्लावर वास, ये सब बनाते थे और इसे एक्सपोर्ट करते थे, दूसरे सिविलाइजेशन वगैरह में जाके बेच बाच के आते थे। कारपेंट्री करते थे, ठीक है, कारपेंट्री बहुत अच्छा करते थे। अब जानते हैं, ये देखिए इस तरीके का पिक्चर है इधर, देखो कितना अच्छा अच्छा फ्लावर वास है, पोट्री का काम किया हुआ है, ये सब देखो। इस पे राजा महाराजा लोग रहते थे, बैठते थे, ठीक है, चेयर है ना, इस तरीके का बनाते थे। मेटल, मेटलर्जी, ठीक है, मेटल का भी काम ये लोग बहुत अच्छे से जानते थे। कैसे सीखे ये लोग मालूम मेटल का काम? ये लोग सब सीखते थे दूसरे से और उसे बहुत अच्छा बनाते थे। जैसे कि यूज़ ऑफ मेटल, हाइक्सोस दिखा, हाइक्सोस कौन था? एशिया में रहता था ये पीपल, आता था इंडिया में रूल किया, ये इजिप्ट में रूल करने आया था, ठीक है। तो इससे सीखा हाइक्सोस, मेटल का यूज़ करना, गोल्ड वगैरह ये लोग बनाते थे बहुत अच्छा गोल्ड का काम, जैसे कि गोल्ड से पूरा बनाया था ये लोग। Death mask of king Tutankhamen, ये नाम है किंग का, इसी तरीके का नाम रहता था, <laughs> ठीक है, प्रोनाउंस कर लेना अपने से। तो डेथ मास्क बनाया, डेथ मास्क कैसा है देख लेते हैं, इधर आइए, ये है डेथ मास्क, देखे होगे आप लोग बहुत सारा पिक्चर्स वगैरह में, यही है डेथ मास्क, गोल्ड का पूरा बना हुआ है ये पूरा, ठीक है। वहाँ के किंग का देख रहे हो कहाँ कहाँ पैसा ये लोग खर्चा करते थे, यही करते थे बैठ के, गोल्ड सिल्वर का। आर्ट एंड क्राफ्ट देखो आप कितना अच्छा था, ठीक है, वो छोड़ दो पैसा, आर्ट एंड क्राफ्ट देखो। यहाँ देख लो एक और, ये टूटन खामेन, कितना साल में ये बैठा था गद्दी में मालूम? नाइन इयर्स ओल्ड में, यही था, नाइन इयर्स ओल्ड में गद्दी पे बैठ गया था और मर गया था बेचारा। कितने एज में पता? यहाँ देखो अठारह साल की एज में मर भी गया था, गद्दी पे बैठा अठारह साल की एज में मर गया था बेचारा, ठीक है। तो चलिए अब जानते हैं ये लोग किस रिलीजियंस को मानते थे, क्या करते थे, किसको पूछ पाछ करते थे। जैसे कि देखें ना हम लोग किंग फैरो ये सबको ये लोग पूछते थे और सबको पूछते थे। ये लोग फोर्सेस ऑफ नेचर को पूछते थे, जैसे कि रा, रा किसका नाम था? सन ऑफ गॉड। सन को ये लोग रा करके पुकारते थे और इसे क्या करते थे, पूछते थे। फिर क्या, थॉट, थॉट कौन था भाई? मून गॉड को थॉट बुलाते थे, स्काई को होरस बुलाते थे, अर्थ को इसीस, इजीज। नेक्स्ट आफ्टर वर्ल्ड, ये एक और गॉड को मानते थे, आफ्टर वर्ल्ड। आफ्टर वर्ल्ड मरने के बाद भी एक गॉड आता है, वो कौन गॉड आता है? ओसिरिस, ठीक है। तो ये सब गॉड को ये लोग मानते थे और कुछ एनिमल्स वगैरह को भी मानते थे, जैसे कि जैकल्स, कैट, वल्चर्स, ये सबको ये लोग सेक्रेट, सेक्रेट मतलब एक तरह का पूजने के लिए मानते थे, वर्शिप करते थे ये सब, ठीक है, इम्पॉर्टेंट। यहाँ देखिए, तो ये लोग के लिए क्या बनाया जाता था, टेम्पल्स बनाया जाता था, ठीक है। पिक्चर में आप देखो यहाँ पे रा, रा इस तरीके का ये लोग बनाया, होरस ये है, देखो थ्रोट, ये सब पिक्चर बना था उस समय में। ये देखो बताया ना अभी कैट को ये लोग पूछते थे, तो ये है कैट, हमारे कैट साहब यहाँ पे हैं। स्टैचू ऑफ मऊ, इसे मऊ कहते हैं, द फेलिन गॉडेस इसका नाम था, ठीक है, मऊ। ये सबको पूछते थे ये लोग इजिप्शियन। तो हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा, ऑक्यूपेशन कैसा करते थे, ड्रेस कैसा पहनते थे, ठीक है, कब बना ये, बिगनिंग कैसे हुआ, खाते क्या थे, ये सब पढ़ लिए। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे ये लोग अपना ये अचीवमेंट्स क्या-क्या किए थे, पिरामिड्स वगैरह कैसे बनाए थे, सब जानेंगे हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में बिजनेस वगैरह क्या करते थे ये सब जान लेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। So thank you for watching.